नमस्कार दोस्तों आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल इस्ट्रीव राज में स्वागत हैं दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बीटी सी सेकंड सेमेस्टर मैत के मोडल पेपर 3 को हल कराऊंगा इससे पहले मैंने 2020 के 2 मोडल पेपर हल करवा दिय हैं इसमें भी मैंने अपने आप कुश्चन सेलेक्ट किये हैं तो ज्यादा तर इसमें इंपोर्टन कुश्चन सी रखे गए हैं तो चलिए देखते हैं सबसे पहला कुश्चन तो यहां पर देखिए सबसे पहला कुश्चन है जीरो पॉइंट छे कामा 9.6 और 0.36 का लगु लेते हैं तो यहां पर देखिए पॉइंट वाले अगर लासा मासा आ जाए यहनी कि पॉइंट में संख्या दी हुई हूँ तो उनका लासा मासा कैसे ग्याद करेंगे तो देखिए इसमें हम करते क्या हैं कि सबसे पहले दसमलों के बाद अंकों के संख्या को समान कर लेते ह यहाँ पर दो है यहाँ पर एक है और यहाँ पर भी एक है तो हर जगे पर दो संख्या कर लेते हैं तो यहाँ पर देखिए लिख लेंगे सबसे पहले 0.6 कामा 9.6 कामा कितना है 0.36 में दसमलों के बाद अंकों की संख्या समान करते हैं या समान करने पर लिख लिजे समान करने पर तो देखिए अंकों की संख्या समान करेंगे तो क्या हो जाएगा देखिए 0.60 हो जाएगा 9.60 हो जाएगा और 0.36 यहाँ पर है और यही यहाँ पर लिखा जाएगा क्योंकि यहाँ पर दो अंक हैं तो इस परकार से यह संख्या हो जाएगी अब नीचे लिख लेंगे, अब सभी में, अब सभी में दसमलो हटाने पर, अब सभी संख्याओं में, लिख लीजे, सभी संख्याओं में, दसमलो हटाने पर, तो देखें, दसमलो हटाएंगे, तो यहाँ पर देखें क्या हो जाएगा, 60 हो जाएगा यहाँ पर देखे क्या हो जाएगा 960 हो जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा 36 अब इन सभी का हम क्या करेंगे लासा ग्याद कर लेंगे तो देखें इनका लासा हम भाग विधी से ग्याद करेंगे 60 है 960 है और 36 है तो देखें सबसे पहले 2 से कटेगा तो 2 से काटेंगे यहाँ पर 30 हो जाएगा और फिर यहाँ पर 2 चोको 8 और 2 अठे 16 और 0 हो जाएगा यहाँ पर और फिर यहाँ पर अठारा दुनना चतिस हो जाएगा फिर इसको दो से काटेंगे तो यहाँ पर पंदरा दुनना तीस हो जाएगा और यहाँ पर दो दुनना चार और दो चोको आठ यहाँ पर जीरो हो जाएगा और फिर इसको जो है काटेंगे तीन से चाहें तभी इसको द लगा देंगे अब यहाँ पर तीन तरिक का नव हो जाएगा आप यहाँ पर देखे फिर जो है तीन से काटेंगे यह चाहे तो पांच से भी काट सकते हैं तो यहाँ पर हम पांच से काट लेते हैं तो पांच एककम पांच और फिर यहाँ पर देखे पांच एककम पांच और पान्चक का, तीस, और यहाँ पर तीन बच जाएगा, अब यहाँ पर देखिए, इन संख्याओं को गुड़े के रूप में लिख लेंगे, तो यहाँ पर देखिए, लासा क्या हो जाएगा? लासा बराबर देखिए, पहली संख्या दो गुड़े दो फिर यहाँ पर तीन गुड़े पांच और फिर सोला गुड़े कितना हो जाएगा तीन हो जाएगा अब इन सभी का गुड़ा कर लेंगे तो देखें इन सभी का गुड़ा कितना होगा दो दुनना चार चार तियां बारा बारा पंचे साथ और साथ तियां ह कितना हो गा, तो चेतरीक आठारा, यनि कि 18 हो जाएगा और 18 का 16 से गुड़ा करें गे, तो देखिए कितना हो जाएगा, यहाँ पर 18 का 16 से गुड़ा कर लेते हैं, तो यहाँ पर देखिए, 670 हो जाएगा, और 8.40 का, 8 हो जाएगा, और फिर यहाँ पर 6 कम 6 और 6 4 10 हो जाएगा फिर यहाँ पर 0 और यहाँ पर 8 और यहाँ पर 1 यहाँ पर चाहें तो जो है 16 का डारिक्ट टेविल पढ़के भी इसको कर सकते हैं तो यहाँ पर 0, 8, 8 और यहाँ पर 2 यहाँ पर कितना हो जाएगा देखिए 2880 यहाँ पर हो जाएगा तो इस प्रकार से 2880 ही इसका लासा हो जाएगा लेकिन देखिए यहाँ पर इन संख्याओं का लासा 2880 निकला है लेकिन हमको निकालना था पॉइंट वाली संख्याओं का तो देखिए पॉइंट वाली जो संख्याओं है इसमें देखिए दो दो अंकों के बाद दसम्लों लगा है तो यहाँ पर देखिए अभीष्ट लासा तो देखे यहाँपर दो दो अंकों के बाद दसमलों लगा था तो यहाँपर जो लास्ट में लास्सा आया है इसमें दो अंकों के बाद दसमलों लगा देंगे इधर से तो 28.80 हो जाएगा और यही हमारा answer हो जाएगा फिर देखते हैं next question तो देखें, next question है, 4 बटे 5, 6 बटे 25 तथा 8 बटे 15 का लासा तथा मासा ग्याद कीजिए, यनि कि इनका लासा और मासा दोनों ग्याद करना है, तो देखें, ऐसे साधन अंकों का तो नासा मासा बहुत mortar यहाद कर लिया जाता है, लेकिण यहाँ पर अगर भिन्नों का लासा और मासा ग्याद करने के लिए आजाये, तो हम क्या करेंगी, तो यहाँ पर देखें इनके लिए एक फार्मूला होता है, तो देखें वो भिन्नों का लासा बराबर फार्मूला क्या होता है भिन्नों का लासा बराबर यहाँ पर लिख लेंगे अंसों का लासा बटे हारों का मासा बटे हारों का मासा देखे इसको कैसे याद रखेंगे यहाँ पर देखे भिन्नों का लासा पूछा जाए तो देखे अंस जो होते है यनिकि उपर अंस होते हैं तो देखें अंस का लासा और बटे हर का मासा हो जाएगा और जब यहाँ पर देखें मासा पूचा जाए तो यहाँ पर अंस में मासा रहेगा और हर में लासा रहेगा यनिकि जो यहाँ पर पूचा जाए वही यहाँ पर उपर रहेगा यह याद रखना तो यह दोनों फार्मूले हम ऐसा याद रहेंगे यहाँ पर लिखेंगे अंसों का लासा बटे हरों का मासा और जब यहाँ पर पूँचा जाए भिनों का मासा बटे हरों का लासा ये दोनों फार्मूले याद रखना तो जो है यहाँ पर अगर भिन के लासा मासा करने के लिए आ जाए तो बहुत ही आसानी से आप कर सकते हैं तो यहाँ पर देखे हमको जो है इन संख्याओं के जो है लासा और मासा ग्याद करना है तो यहाँ पर देखे अंसों का लासा सबसे पहले ग्याद करेंगे तो यहाँ पर चार छे और आठ है तो यहाँ पर लिख लेंगे चार छे आठ का लासा इनका लासा यहाँ पर लिख ल का मासा निकाल लेंगे तो यहां पर देखे चार छे और आठ का लासा कितना हो जाएगा तो चार छे और आठ का लासा हो जाएगा देखे 24 चार चंग 24 और छे चोग 24 और आठ तरीक 24 तो इस प्रकार से देखिए जो इनका लासा होगा 24 हो जाएगा और यहाँ पर देखिए इनका μέसा ग्याद करना है तो देखिए इनका μέसा क्या हो जाएगा पचछाहं, पच्छीस और पांतयेँ 15, यानि कि पांच एक ऐसी संख्या है जिससे तीनों संख्या है कट रही पांच एकम 5, पचाहम 25 और 5 यहीं 15 तो यहाँ पर देखें 5 ही क्या हो जाएगा इनका मासा हो जाएगा तो इस प्रकार से 24 बटे 5 ही इनका जो है लासा हो जाएगा यहनी कि इन भिन्नों का लासा क्या हो जाएगा 24 बटे 5 अब हमको क्या गयाद करना है अब भिन्नों का मासा का फार्मूला लगा देंगे, भिन्नों का मासा बराबर, भिन्नों का मासा बराबर, तो देखें, भिन्नों का मासा का फार्मूला क्या होगा, अनसों का मासा बराबर, सारी, अनसों का मासा बटे, अनसों का मासा बटे, हारों का लाशा, हारों का लाशा, तो देखें, यहां प है चार है छे है और आठ है और हर क्या है पांच है पच्चीस है और पंदरा है तो देखे इनका हमको क्या करना है मासा निकालना है और इनका निकालना है लासा तो देखे यहाँ पर चार छे और आठ का मासा क्या हो जाएगा तो देखे इनका मासा हो जाएगा दो क्योंकि दो एक ऐसी संख्या है जिससे ये तीनों संख्या हैं कट रहीं तो यहाँ पर देखिए इनका मासा क्या हो जाएगा दो हो जाएगा क्योंकि दो एक ऐसा गुड़न खंड है जो सभी में कामन है यहाँ पर देखे दो गुड़े दो दो तिया इच्छे दो चोको आठ तो दो एक ऐ देखे, पांच से भी 75 कड़ जाएगा, और पचीस तिये 75, यनि कि पचीस से भी 75 कड़ जाएगा, और पंदरा पछे 75, यनि कि 15 से भी 75 कड़ जाएगा, यनि कि 75 एक ऐसी संख्या है, जो इन सभी से कड़ जाएगी और इन सभी के पहाड़े में सबसे पहले आएगी तो यही इसका क्या हो जाएगा लासा हो जाएगा तो इस परकार से इन संख्याओं का यही जो भिन दी हुई है इनका जो है मासा क्या हो जाएगा दो बटे 75 हो जाएगा तो यही हमारा अंसर हो जाएगा अब देखते हैं नेक्ट कुस्चन तो देखें नेक्ट कुस्चन है कुस्चन नमबर 3 3 x cube minus 9 x square minus 12 x और x square plus 5 x plus 4 का लासा ग्याद कीजिए तो देखें यहाँ पर अगर बेंजक इस तरीके से आ जाएं और इनका लासा ग्याद करना हो तो कैसे हम करेंगे यहाँ पर देखें दो कुस्चन एक में ही आप लोगों के हल हो जाएंगे यनि कि यहाँ पर आप लोगों को बताया जाएगा कि गुड़न खंड कैसे करते हैं और फिर गुड़न खंड करके लासा कैसे लेंगे यह भी यहाँ पर बताया जाएगा तो यहाँ पर सबसे पहले देख लेते हैं कि इन दोनों का गुड़न खंड कैसे करेंगे पर यहाँ पर देखें यहाँ पर पहला बन जाक है 3x3-9x2-12x और उसके बाद फिर देखे क्या करेंगे अब यहाँ पर देखे इन तीनों में 3x common मिल ला है तो यहाँ पर 3x common ले लेंगे तो यहाँ से बचेगा x2 और यहाँ से बचेगा 3 3 का 9 यानि कि 3 बचेगा और x common में चला गया तो 1x बचेगा तो यहाँ पर जो है देखे क्या बचेगा 3-12 यहाँ पर 4 बचा और x common में चला गया तो यहाँ पर सिर्फ 4 ही बचेगा अब देखे क्या करेंगे अब जो है इनका गुड़न खंड कर लेंगे तो यहाँ पर देखे 3X बाहर रहेगा और उसके बाद फिर देखे यहाँ पर 4 के गुड़न खंड करेंगे तो देखे 2 कामा 2 होगा लेकिन उससे कुछ हल नहीं होगा यनि कि इसके गुड़न खंड से ही हमको 3 लाना है तो हम क्या करेंगे चार में से अगर 1 को घटा दे क्योंकि 4 और 1 भी 4 ही का गुड़न खंड है तो यहाँ पर 4 में से 1 को घटा दे तो 3 आ जाएगा तो यहाँ पर X स्क्वाइर माइनस 3 यहाँ पर X स्क्वाइर माइनस यहाँ पर कर लेंगे बाहर और उसके बाद ब्रेकट के अंदर कर लेंगे 4 माइनस 1 यानि कि 4 में से 1 को घटाने पर 3 आएगा तो 4 माइनस 1 कर लेंगे और बाहर जो है गुड़े के रूप में X लिख लेंगे फिर माइनस का 4 हो जाएगा और यहाँ पर मजला ब्रेकट लगा लेंगे अब यहाँ पर देखे 3X हो जाएगा और फिर यहाँ पर इसका अंदर गुड़ा कर लेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा X स्कायर फिर इस माइनस का अंदर गुड़ा कर लेंगे और इधार X का भी अंदर गुड़ा कर लेंगे तो यहाँ पर 4X हो जाएगा और यहाँ पर minus minus plus हो जाएगा और x का गुड़ा होगा तो x हो जाएगा फिर यहाँ पर minus का 4 हो जाएगा अब जो है क्या करेंगे अब 3x को इधर ही रखेंगे यहने कि bracket के बाहर ही रखेंगे और यहाँ पर देखेंगे दो-दो के जोड़े बना लेंगे जो कुछ नहीं कामन मिला है जब कामन कुछ ना हो तो कामन एक लेते हैं तो यहाँ पर एक कामन हो जाएगा तो यहाँ से x minus 4 बच जाएगा अब यहाँ मजला ब्रेकर लगा लेंगे अब यहाँ पर देखें थिरी x है अब क्या करेंगे अब जो है इधर जो यह वाला है इसको हल कर लेंगे यहनिकी जो यह बेंजग दिया हुआ इसको हल करेंगे तो यहाँ पर x square दिया हुआ है और प्लस का 5x दिया हुआ है तो यहाँ पर x square प्लस 5x प्लस का 4 लिख लेंगे अब यहाँ पर देखे 4 के गुड़न खंड करेंगे तो यहाँ पर देखे 4 के गुड़न खंड फिर जो है 2,2 होगा लेकिन उससे हमारा कुछ हल नहीं होगा यहाँ पर हम क्या करेंगे, 4 के गुड़न खंड, 4 और 1 भी होता, तो यहाँ पर 4 में 1 जोड़ेंगे, तो 5 हो जाएगा, तो उसी तरीके से हम यहाँ पर जो है, इसके गुड़न खंड कर लेंगे, तो यहाँ पर x square प्लस यहाँ पर हो जाएगा, 4 में 1 जोड़ेंगे, और इन दोनों में से, यहनि कि दो दो के जोड़े बना करके X common ले लेंगे इसमें से, तो यहाँ पर हो जाएगा X, और यहाँ से बचेगा X, और यहाँ से बचेगा 4, और फिर प्लस का 1 common ले लेंगे यहाँ से, तो यहाँ पर बचेगा X, और यहाँ पर बचेगा 4, अब यहाँ पर देखे इन दोनों में X PLUS 4 कामन है, तो X PLUS 4 कामन ले लेंगे, और यहां से बच जाएगा X PLUS 1, तो इस परकार से यह जो है क्या हो जाएगा, इस बन जक के गुरणखन्ड हो जाएगे, अब हमको देखे ग्याद क्या करना था, हमको last time ग्याद करना था तो देखें last time कैसे ग्याद करते हैं जो दोनों में कामन हो उसको भी एक बार और जो कामन ना हो उसको भी एक बार इस तरीके से लिखते हैं तियां पर देखें 3x इसमें नहीं है तब भी हम इसको लिख लेंगे उसके बाद x-4 इसमें है इसमें नहीं है तब भी इसको एक बार लिख लेंगे और उसके बाद फिर देखे x-1 इसमें है और इसमें है तब भी हम इसको एक ही बार लिखेंगे x-1 और फिर x-4 इसमें है इसमें नहीं है तब भी हम यहाँ पर x-4 लिखेंगे तो इस प्रकार से देखे यहाँ पर क्या हो जाएगा 3x और फिर bracket में हो जाएगा x-4 और फिर x-1 और यहाँ पर हो जाएगा x-4 चाहें तो यहाँ पर देखे a-b a-b है तो x-square-4 का square भी कर सकते हैं यहीं कि a-b square का formula भी बन सकता है लेकिन यहीं लिखा रहने देंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं तो यहीं हमारा क्या हो जाएगा यही answer हो जाएगा तो इस परकार से बेंजकों का लासा और मासा निकालते हैं अब देखते हैं next question तो देखे next question है minus 2 बटे 7 का योज प्रतिलोम बताईए देखे योज प्रतिलोम और गुड़ात्मक प्रतिलोम दोनों में से एक question निश्चित रूप से आता है तो इसलिए यह दोनों आप लोग जरूर केलियर कर लेना काफी बताने के बाद भी बहुत सा confusion ना होना देखे जब आपको लिखा मिले गुड़ात्मक प्रतिलोम और या लिखा मिले सिर्फ प्रतिलोम तब आपको क्या करना है संख्याओं को प्लड़ देना है चिन जो लगा है चिन में आपको हाथ नहीं लगाना है यनि कि जो चिन लगा है उसको वैसे ही लगा रहने दीजिए सिर्फ संख्याओं को प्लड दीजिए जो अंस है उसको हर बना दीजिए और जो हर है उसको अंस बना दीजिए मान लीजिए कोई संख्या केवल जैसे लिखी हुई पांच या चार लिखी हुई ही कहने का मतलब जो है परिमे संख्या के रूप में नहीं है तो संख्याओं को कैसे पलटेंगे मालीजे पांच लिखा है तो उसको एक बटे पांच लिख देंगे और अगर एक बटे पांच लिखा तो उसको सीधे सीधे पांच लिख देंगे तो ये आप लोग समझ लीजे कि गुडात्मक पतिलों में संख्याओं को पलटना है सिर्फ पतिलों लिखा हो तब भी उसका वही मतलब होता है आपको संख्याओं को पलट देना है लेकिन जब आपको लिखा मिले योज पतिलों या योगात्मक पतिलों तब आपको क्या करना है तब आपको सिर्फ चिन परिवर्तन करना है योज परतिलोम और योगात्मक परतिलोम दोनों का मतलब एक होता है और दोनों में जो है क्या करते हैं कि सिर्फ चिन परिवर्तन कर देते हैं बाकी संख्याओं में कुछ नहीं करते हैं यहां पर देखे ज जो है इसको आसानी से किया जा सकता है चाहे योज प्रतिलोम आए और चाहे योगात्मक प्रतिलोम आए चाहे गुडात्मक प्रतिलोम आए और चाहे प्रतिलोम आए गुडात्मक पतिलोम और प्रतिलोम एक होता है योज प्रतिलोम और योगात्मक पतिलोम एक होता है यह एक नंबर में कुश्चन पूछा जा सकता है और देखिए ये वेरी सार्ट कुश्चन है तो देखिए ये वेरी सार्ट में भी आ सकते हैं और बहुविकल्पिये में भी इसको पूछा जा सकता है तो देखिए क्या है यहाँ पर कि क्या सभी अभाज संख्या बिसम संख्या हो जो सम होती है वो बिसम नहीं होती है और जो है आती किसके अंतरगत है अभाज संख्या के अंतरगत आती है क्योंकि वो एक और स्वयम के अलावा अन्ने किसी संख्या से नहीं करती है इसलिए यहाँ पर क्या कह सकते हैं कि सभी अभाज संख्याएं बिसम संख्याएं नहीं होत जो अभाज तो होती है लेकिन वो बिसम नहीं होती है क्या होती है सम होती है तो यह यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि नहीं नहीं, सभी अभाज संख्याएं, बिसम संख्याएं नहीं होती है, दो एक ऐसी संख्या है, जो सम है, और अभाज भी, दो एक ऐसी संख्या है, जो सम है, और अभाज भी है, तो इस परकार से इस कुश्चन को भी कर सकते हैं, अब देखते हैं, next question, तो देखें, next question है, 24 और 30 के बीच अभाज संख्याएं ग्याद कीजिए, तो देखे 24 और 30 के बीच में अभाज संख्यां हमको ग्याद करनी है तो अभाज संख्यां का मतलब होता है जो एक से संख्या कटे और स्वयम से कटे इसके अलावा अनिकिसी संख्या से ना कटे तो देखे 24 और 30 के बीच अभाज संख्यां कांसी होंगी तो देखे, 24 के बाद 25 आता है, तो 25 क्या है, देखे, जो है, बिशम संख्या तो है, लेकिन वो अभाज संख्या नहीं है, क्योंकि वो 5 से कड़ जाती है, और फिर देखे, 25 के बाद 26, वो तो संख्या है, फिर देखे, 26 के बाद 27, तो 27 भी देखे, बिशम संख्या तो है, ले जो किसी भी संख्या से नहीं करती है, या तो स्वयम से करती है, या तो एक से करती है, इसलिए वही क्या हो जाएगी, अभाज संख्या हो जाएगी, यहाँ पर 24 और 30 के बीच की अभाज संख्या क्या हो जाएगी, 29 हो जाएगी, यहीं कि सिर्फ एक संख्या होगी, 29 और यही इसका answer हो जाएगा अब देखते हैं next question तो देखे next question है एक बटे च्छे और एक बटे तीन के मद्ध दो पर्मे संख्याएं ग्यात कीजे बहुत important question है और इस type का question पूछा भी जा सकता है तो देखे इस type का question हो सकता है कि आप लोग अभी तक ना पढ़े हों क्योंकि इस type का question आ पर्मे संख्याएं हमको निकालनी हो तो आप सभी ने ये जरूर पढ़ा होगा कि दो भिन पर्मे संख्याएं के बीच में अनंत जो है पर्मे संख्याएं होती हैं लेकिन अनंत पर्मे संख्याएं कैसे होती हैं तो वो यहाँ पर हमको सीखना है यहाँ कि उनके बीच की कु बीच की पर में संख्या कैसे निकालते हैं, तो यहाँ पर जैसे एक बटे छे और एक बटे तीन के बीच की पर में संख्या हमको निकालनी है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक बटे छे प्लस एक बटे तीन करेंगे, और इसको दो से भाग करेंगे, तो यहाँ पर देखे का दो से गुड़ा होगा तो 6 होगा तो उपर भी 2 से गुड़ा करेंगे तो 1 प्लस 2 हो जाएगा बटे 6 हो जाएगा और यहाँ पर बटे में 2 हो जाएगा अब यहाँ पर देखें यहाँ पर 2 के बटे में 1 कर लेंगे तो इसका गुड़ा उपर होगा और इसका गुड़ा द यहाँ पर देखे तीन चोक 12 हो जाएगा यहाँ पर एक बटे चार हमारा आ जाएगा तो इस प्रकार से देखे एक बटे छे के बीच में जो है कौन से संख्या हो जाएगी एक बटे चार हो जाएगी यहाँ पर एक बटे छे और एक बटे चार और यहाँ पर एक बटे तीन इ यहां पर अगर इसके बीच की संख्या निकालेंगे, तब भी बीच की संख्या निकालेंगे, उस सभी संख्या इनके और इनके बीच की ही निकलेंगी, देखें, यहां पर अगर इसके बीच की संख्या निकालेंगे, तब भी इन ही दोनों संख्या की बीच की संख्या होगी, तो यहां पर देखें, इसके बीच की संख्या निकालेंगे, एक बटे छे, प्लस एक बटे, चार हो जाएगा, और बटे में दो, अब यहां पर देखे इनका LCM लेंगे, तो इनका LCM क्या हो जाएगा, 6, 24 हो जाएगा, और यहाँ पर देखे, 4 से गुड़ा हुआ, तब 24 हुआ तो उपर 4 हो जाएगा, और यहाँ पर देखे, 6 से गुड़ा हुआ है, तब यहाँ पर 24 हुआ है, तो प्लस का 6 हो जाएगा, अब यहाँ पर बटे म पुढ़े दो हो जाएगा अब यहां पर देखें दस बटे कितना हो जाएगा यहां पर चाहें तो सर्व न करने 2 पंचे 10 हो जाएगा यहां पर 5 बटे देखें पांच बटे doua हमारा जो है क्या जाएगा इन दोनों संख्यां के बीच की संख्या आ जाएगी तो इस परकार से यहां पर देखे क्या हो जाएगा एक बटे छे इस परकार से देखे एक बटे छे और फिर एक बटे चार और फिर जो है क्या हो जाएगी एक बटे चार नहीं होगा यहां पर ब बटे 24 और फिर 1 बटे 4 और फिर 1 बटे 3 तो इस प्रकार से देखे इन दोनों के बीच की दो पर्मे संख्याएं आ जाएंगी तो इस प्रकार से चाहे जितनी पर्मे संख्या निकालनी हो हम आराम से निकाल सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए तो इस प्रकार से यह ही हमारा एंसर आ जाएगा तो देखिए हम नेक्ट कुश्चन देखते हैं कुश्चन नमबर एट यहाँ पर देखिए तो देखिए इस कुश्चन को कैसे करेंगे पान सो पांच गुड़े चार सो पंचान नमबे का मान सरसमिका की साहता से ग्याद कीजिए तो यहाँ पर देखिए क्या करेंगे सबसे पहले जो है पान सो पांच को प्लस पांच में तोड़ लेंगे और देखिए यहाँ पर चार सो पंचान नमबे को क्या करेंगे यहाँ पर पान सो माइनस पांच मे इसको तोड़ लेंगे, तो यहाँ पर देखे, यहाँ पर A प्लस B और A माइनस B का फार्मूला बन रहा है, यहाँ पर देखे, इसको A मान लीजे और इसको B मान लीजे, यहाँ पर भी इसको A और इसको B मान लीजे, तो यहाँ पर एक फार्मूला बन रहा है, A प्लस B, A माइ बी तो यहां पर इसको देखिए एह सक्व cabinets b² के रूप में लिख सकते एए यहां पर گंटolब क्या हो जाएगा 500 का इसक्व का इसक्वार or minus k både गili है यहां पर देख़िए से सिंदो सही आएगा लेकिन जो है आपको करना क्या है आपको समिका का परियोग करके इस कुश्चन को करना है आपको डारेक्ट इसका गुड़ा नहीं करना तो इस रूप में इसको लिख करके सबसे पहले उसके बाद A²-B² का फार्मूला बनाएंगे तो यहाँ पर A²-B² करेंगे अब यहाँ पर 25 हो गया है अब क्या करेंगे इस 25 को इस में से घटा देंगे तो यहाँ 10-10 में से 5 गया तो 5 बचा यहाँ पर 9-9 में से दो गया तो 7 बचा अब यहाँ पर 9 बच जाएगा यहाँ पर 9 बच जाएगा और यहाँ पर 24 बच जाएगा तो इस प्रकार से देखे जो है 24,99,75 हमारा एंसर आ जाएगा तो इस टाइप से जो है ये कुश्चन आसानी से किये जा सकते हैं अब देखते हैं नेक्ट कुश्चन समी करण एक्स बटे 3 माइनस 5 बटे 2 बराबर 6 को हल कीजे बहुत ही आसान कुश्चन है इस समी करण को क्या करना है हल करना है और हल कर तरहने के बाद यहां पर देखे एक्स false गैजिए पद एक तरव रखते हैं और बाकी इसको इधर पच शांतर कर देते हैं तो यहां पर देखे माइनस ही इधार जाएगा प्लस में हो जाएगा और फिर देखे यहां पर क्या करेंगे यहां पर LCM ले लेंगे तो LCM देखे दो हो जाएगा और इस 6 का 2 से गुड़ा हो जाएगा तो 6 दुनना 12 और प्लस 5 हो जाएगा और बटे में 2 हो जाएगा अब यहां पर X बटे 3 हो जाएगा और यहां 12 में 5 जोड़ेंगे तो 17 हो जाएगा 17 बटे 2 हो जाएगा अब यहां पर तिर्यक गुड़ा कर लेंगे और तिर्यक गुड़ा करेंगे तो देखे क्या हो जाएगा 2X बराबर देखे क्या हो जाएगा 1731 तो यहाँ पर देखे 1731 हो जाएगा और उसके बाद पर देखे यहाँ पर जो यह दो है यह दो गुड़े में है इधर जाएगा तो बटे में हो जाएगा तहाँ पर 51 बटे 2 हो जाएगा यानि कि X की वैलू क्या आ जाएगी एक 51 बटे 2 ही आ जाएगी और यह हमारा एंसर हो जाएगा फिर देखते हैं नेक्ट कुश्चन तो देखें नेक्ट कुश्चन है आयत की लंबाई वा चोड़ाई क्रमसा 10 सेंटीमीटर वा 8 सेंटीमीटर हैं आयत का छेथफल तथा बिकर्ण की लंबाई ग्याद कीजे आयत की लंबाई वा चोड़ाई क्रमसा 10 सेंटीमीटर वा 8 सेंटीमीटर हैं आयत का छेथफल तथा बिकन की लंबाई ग्याद कीजे तो देखे इसको कैसे करेंगे तो यहाँ पर देखें लंबाई और चोड़ाई आयत की दी हुई है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे आयत का छेथफल निकाल लेंगे तो यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले आयत का छेथफल बराबर आयत का छे 80 हो जाएगा सेंटिमीटर में दिया है यहां पर छेतर फ़ल है तो वर्ग सेंटी मिटर में हो जाएगा और उसके बाद पर देखे क्या दिया हुआ है कि 6 निकि 6 निकि 7 निकि 6 और Tips कि लंबबाई दोनों गैद करनाकी 8 चैटर नहीं गैद कर का स्कूर प्लस चोड़ाई का स्कूर लंबाई का स्कूर प्लस चोड़ाई का स्कूर तो यहां पर देखें लंबाई दी हुई है दस तो यहां पर दस का स्कूर कर लेंगे और प्लस चोड़ाई दी हुई है आठ तो यहां पर आठ का स्कूर कर लेंगे तो यहां पर अंडर र वर्गमूल तो निकलेगा नहीं, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, कि 164 को जो है 4 गुडे 41 के रूप में तोड लेंगे, क्यों कि 41 का सारी, यहाँ पर देखे, 4 का वर्गमूल निकल दखता है, तो यहाँ पर 4 गुडे 41 कर लेंगे, तो देखे चार एककम चार और चार चौक सोला यनि कि इनका दोनों का गुड़ा 164 के बराबर ही होगा तो इस रूप में इसको लिख करके फिर देखे चार कवर मुल क्या होता है दो होता है तो इसको बाहर निकाल लेंगे और रूट के अंदर 41 बच जाएगा तो इस परकार से यही इसका एंसर हो जाएगा तो यहाँ पर देखे आयत का चेटफल निकालना था तो चेटफल निकाला है और यहाँ पर देखे आयत का बिकण निकालना था तो इस परकार से आयत का बिकण निकाल लेंगे यहाँ पर देखे यह आयत के छेटफल का फार्मूला था और यह आयत के बिकड़ का फार्मूला था देखे जो बिकड़ वाले कुश्चन होते हैं वो ज्यादा पूछे जाते हैं इसलिए आप लोग बिकड़ वाला फार्मूला एकदम से क्लियर कर लेना क्योंकि आपको सीध वाला फार्मूला जरूर याद रखना और देखें इसी से जो है आयत से ही जो है क्या बनता है घनाव बनता है तो इसी से जो है घनाव के भी फार्मूले बने हैं यहीं कि देखें आयत में क्या होता है सिर्फ लंबाई और चोड़ाई दी हुई होती है और घनाव में क्या होत उसकी उचाई भी दी हुई होती है तो यहाँ पर देखे जैसे आयत का है तो छेदफल निकालते है और घनाब का क्या निकालते है आयतन निकालते है तो यहाँ पर देखे आयत के छेदफल का फार्मूला क्या है लंबाई गुड़े चोड़ाई है तो यहाँ पर जैसे घनाब का पूछा जाता तो घनाव का आयतन बराबर क्या हो जाता तो यहाँ पर गुड़े उचाई भी कर देते वह यही फार्मूला घनाव का भी होता है यही फार्मूला आयत के छेटफल का होता है वही फार्मूला घनाव के आयतन का होता है सिर्फ यहाँ पर जो है एक्स्ट्रा क क्या हो जाता है गुड़े में उचाई को लगा देते हैं बस और उसी परकार से यहां पर जैसे आयत का विकर्ड अंडर रूड लंबाई का स्कॉर प्लस चोड़ाई का स्कॉर है तो यहां पर अगर होता कि घनाब का विकर्ड बराबर तो घनाब में क्या करते हैं यहां पर प हो जाता जो है घनाव का बिकर्ड तो इस प्रकार से जो है आयत के साथ साथ आप घनाव के फार्मूले भी याद रख सकते हैं अब देखते हैं नेक्ट कुश्चन तो देखें नेक्ट कुश्चन है कुश्चन नंबर 11 किसी वर्ग की भुजा तो देखें वर्ग की एक भुजा दी हुई है और इसका हमको क्या करना है बिकर्ड और छेत फल निकालना है तो यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करेंगे लिख लेंगे वर्ग का बिकर्ड बराबर वर्ग का बिकर्ड बराबर देखें इसका बिकर्ड पूचा गया है तो इसके बिकर्ड का फार्मूला क्या होता है भुजा अंडर रूड दो भुजा अंडर रूड दो तो देखें भुजा कितनी दी हुई तीन दी हुई है तो यहाँ पर भुजा की जिगे पर तीन लिख लेंगे तो तीन अंडर रूड दो इसका विकर्ण हो जाएगा और उसके बाद पर देखिए जो है छेट फल भी पूँचा गया तो यहाँ पर वर्ग का छेट फल वरावर फार्मूला क्या होता है वर्ग का छेट फल वरावर तो देखिए वर्ग के छेट फल का फार्मूला होता है भुजा स्क्वेर, भुजा स्क्वेर, यहां पर भुजा देखें, तीन दी हुई है, तो तीन का स्क्वेर कर देंगे, तो तीन तरिक का नव हो जाएगा, और देखें, सेंटी मीटर में दिया हुआ है, यहां पर लिखतेंगे, वर्ग सेंटी मीटर, और यही हमारा अंसर हो ज जैसे इसमें वर्ग में क्या होता है लंबाई और चोड़ाई दी हुई होती है यानि कि लंबाई चोड़ाई सब बराबर होती है तब उसको वर्ग कहा जाता है लेकिन जब उसकी उचाई भी हो यानि कि एक डिब्बे जैसा हो तब उसको क्या कहेंगे घं कहेंगे और यहाँ पर देखे जब घं का विकण कहा जाए तो यहां पर जैसे भुजा अंडरूड तीन दिया हुआ है यानि कि इसमें सिर्फ लंबाई और चोड़ाई होती है तो यहां पर देखे क्या हो जाएगा भुजा अंडरूड दो हो जाएगा और जब घं का विकण कहा जाए तो यहां कि यहाँ पर छेतफल दिया हुआ है और जब घन होगा तो घन का आयतन दिया होगा तो यहाँ पर घन के आयतन का फार्मूला क्या हो जाएगा भुजा क्यूब यनि कि यहाँ पर जैसे भुजा स्क्वाइर है छेतफल में भुजा स्क्वाइर है तो घन के आयतन में क्या हो जा चे संदूने गुज़ाएं चे सेंटीम्यटर और दस संदूने तथा उसका विकड़ आट संनि मेटर है समांतर चतुर भूज का छेत्फ़ल ग्याद कीजिए यह निकिसे समांतर चतुर भूज की इस टाइप का बना होगा मालीजे ऐसे बना लेंगे इसको ये मालीजे समांतर चतुर भुज है और इसमें क्या कहा गया है कि समांतर चतुर भुज की दो सनलग्ण भुजाएं सनलग्ण का मितलब क्या है एक दूसरे से जुड़ी हुई भुजाएं 6 cm और 10 cm है तो मालीजे ये भुजा 6 cm है और ये भुजा 10 cm है और कहा गया है कि उसका बिकर्ड 8 cm है यहाँ पर मालीजे ये बिकर्ड इसका दिया हुआ है 8 cm तो इसको 8 cm लिख लेंगे तो समांतर चतुर भुज का 6 फल ग्याद करना है तो देखे समांतर चतुर भुज तो हम क्या करेंगे कि इन भुजाओं के नाम रख लेंगे तो यहाँ पर देखे ये मालीजे A भुजा हो जाएगी ये B हो जाएगी ये C हो जाएगी और ये D हो जाएगी और अब यहाँ पर इनकी नाप हम लिख लेंगे तो देखे A B बराबर कितनी दी हुई है 6 cm दी हुई है A B बराबर 6 cm फिर देखे B C बराबर कितनी दी हुई है तो यहाँ पर देखे जैसे 10 यह है तो यह भी 10 हो जाएगी यह 6 है तो यह भी 6 हो जाएगी तो यहाँ पर B C कितनी हो जाएगी रॉर इसी तरीके से यहाँ पर A, B बराबर, जो है क्या हो ĝाईगी, DC बराबर 6 cm हो जाएगी और अब देखिये यहाँ पर तिर्भूज A, B, C में देखेंगे, तिर्भूज A, B, C में, क्या है यहां पर जो है यह एक बिसम बाहुतर भुझ बन रहा तो यहां पर मन लिजे हम इसका अगर छेतर फल निकाल लें तो इसी के छेत फल के बराबर इसका भी छेत फल होगा और अगर इन दोनों का छेत फल निकाल लिया जाए तो हम इस पूरे समांतर चतुर भुझ के छ हम यहाँ पर बिसम बाहो यनि कि देखे इसकी ये भुजा पता है ये भुजा पता है तो इसका हम चेटपल आसानी से निकाल सकते हैं तो यहाँ पर हम तिरभुज A, B, C का चेटपल निकाल लेंगे और उसका हम दो गुना कर देंगे तब इस पूरे चतुरभुज का जो है च चुकि बराबर क्या हो जाएगा 6 यह निए कि यह भूजा हो जाएगी 6 प्लस 8 प्लस 10 बटे 2 यहीं कि यह हो जाएगा इसका परिमाप और परिमाप बटे 2 हो जाएगा अर्ध परिमाप तो यहां पर देखिए आठ छे च्योदा ऑर 14 10 24 हो जाएगा और 24 का 2 से भाग करेंगे तो कितना हो जाएगा 12 हो जाएगा तो इसका अर्ध परिमाप 12 निकल आएगा और यहां पर लिख लेंगे चुकि तिर्भुज A, B, C बराबर A, B, C बराबर क्या होता है देखिए तिर्भुज A, B, C इसलिए हम लिख सकते हैं लिख सकते हैं चतर्भुज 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 A, B, C, D A, B, C, D का छेत फल बराबर का छेत फल बराबर 2 इंटू तिर्भुज 2 इंटू तिर्भुज A, B, C का छेत फल देखिए पुना एक बार देख लेते हैं चुकि यहाँ पर तिर्भुज A, B, C बराबर तिर्भुज A, C, D यहनि कि इसके बराबर यह तिर्भुज है तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि चतुर्भुज A, B, C, D का छेत फल क्या होगा अगर जो है तिर्भुज A, B, C का छेत फल निकाल करके और उसका दो गुना कर दें यहनि कि दो गुड़े तिर्भुज A, B, C का छेत फल अगर कर दें तो इस पूरे जो है समानतर चतुर्भूज का चेतफल निकल आएगा तो वही काम यहाँ पर हमको करना है तो देखे चतुर्भूज यहाँ पर लिख लेंगे पुना एक बार कि चतुर्भूज यहाँ पर देखे तिर्भूज नहीं चतुर्भूज लिख लेजे चतुर्भूज A, B, C, D का छेदफल बराबर का छेदफल बराबर 2 into तिरभुज A, B, C का छेदफल तो देखे, यहाँ पर 2 into तिरभुज A, B, C का छेदफल क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर देखे, जो है B, सम, बाउ, तिरभुज के छेदफल का फार्मूला लगा देँगे, तो यहाँ पर इसका फार्मूला क्या होता है, S, S माइनस A, S माइनस B S माइनस C S माइनस C तो यहाँ पर यह फार्मूला लगा देँगे, तो यहाँ पर 2 into, तो देखे, S क्या है ऐसी यहाँ पर देखिए निकाल जुके हो अउपर 12 है तो यहाँ पर 12 लिख देंगे फिर 12 माइनस ए मालीजे 6 हो जाएगा फिर यहाँ पर 12 माइनस 8 हो जाएगा और फिर यहाँ पर 12 माइनस कितना हो जाएगा 10 हो जाएगा तो इस प्रकार से सभी बुजाओं को लिख देंगे और उसके बाद फिर देखे इन सभी को घटा लेंगे तो यहाँ पर दो गुड़े हो जाएगा देखे अंडर रूट के अंदर 12 और यहाँ पर गुड़े यहाँ पर देखे 12 में 6 जाएगा तो कितना हो जाएगा 6 हो जाएगा फिर यहाँ पर गुड़े यहाँ पर 12 में 8 जाएगा तो 4 बचेगा और फिर गुड़े यहाँ पर 12 में 10 जाएगा तो 2 बचेगा अब इन सभी का गुड़ा करेंगे तो देखे इन सभी का गुड़ा करेंगे तो कितना हो जाएगा यहाँ पर देखे चार दुन्ना आठ और आठ चंग 48 और 48 का बारा से गुड़ा करेंगे तो देखे कितना हो जाएगा यहाँ पर 48 का बारा से गुड़ा करेंगे यहाँ पर बाराटी 96 96 कच्छे हो जाएगा और फिर बारचोक 48 और 48 और 9 48 और 9 कितना हो जाएगा एक सो देखें 48 और 9 कितना हो जाएगा 56 हो जाएगा 48 और 9 57 हो जाएगा सारी तो यहाँ पर 57 लिख देंगे 576 का वर्गमूल क्या आजाएगा? तो 58 का वर्गमूल आजाएगा 20 यानि कि 24 का स्कॉायर आप करके देख सकते है यहां पर 576 ही आएगा तो 570 का वर्गमूल 24 हो जाएगा और 24 का 2 सिगुड़ा करेंगे तो 24 हो जाएगा तो इस प्रकार से जो है समानतर चतुर्भुज 1 किये जा सकते हैं देखे इस टाइब का कुश्चन भी एक पूछा जाता है तो इस टाइब से आप इसको आसानी से लगा सकते हैं यनिकी सबसे पहले हम क्या करेंगे यहाँ पर इस तरीके से समांतर चतुर्भुज बना लेंगे और फिर बीच में बिकंड दिया रहेगा फिर पर देखे दो बिसंबाव तिर्भुज बराबर के आपके बनेंगे एक बिसंबाव तिर्भुज का छेत फल निकाल लेंगे और उसका दो से गुड़ा कर देंगे तो इस परकार से पूरा जो समांतर चतुर्भुज है उसका जो छेत फल है वो निकाल आएगा अब देखते है नेखट कुश्चन है याद ञेगुष्चन है कोई भुझा 10 cm हो तो तिर्भुझ का चेत फल ग्याद कीजिए शमभा तिरिभुझ में यादि संभाव तिरिभुझ में क麼 इभुझा 10 cm हो तो तिर Пр का च्छेतफल ग्याद कीजिए तो देखे इस कुश्चन को कैसे करेंगे तो देखे यहाँ पर हम सरप्रत्थम जो है क्या करेंगे कि संभाव तिर्भुज के च्छेतफल का फार्मूला लगा देंगे डारेक्ट संभाव संभाव तिर्भुज का च्छेतफल बराबर तो देखे संभाव तिर्भुज का च्छेतफल का फार्मूला क्या होता है अंडर रूट थिरी बाई फोर इन्टू भुजा स्कॉयर तो यहाँ पर अंडर रूट थिरी बाई फोर हो जाएगा और भुजा देखे कितनी दी हुई है दस दी हुई है तो यहाँ पर दस का स्कॉयर हो जाएगा यानिकि दस गुड़े दस हो जाएगा अब देखे क्या करेंगे दस दहमा सव हो जाएगा यानिकि यहाँ पर हम क्या करेंगे दो से इसको काट देंगे दो दुनना चार और दो पंचे दस और फिर दो से इसको काट देंगे तो 2 पंचे 10 हो जाएगा फिर 5 का 5 से गुड़ा होगा तो 25 हम 25 हो जाएगा यानि कि 25 अंडर रूड 3 यहाँ पर आ जाएगा अब देखिए यहाँ पर अंडर रूड 3 का मान दिया हुआ है तो यहाँ पर क्या करेंगे 25 गुड़े अंडर रूड 3 का मान रख लेंगे तो देखें under root 3 कमाल होता है 1.732 अब यहाँ पर 25 का इसमें क्या करेंगे गुड़ा करेंगे तो देखें 25 दुनना 50 होता है तो 50 का 0 हो जाएगा फिर 25 तिये 75 होता है और 75 पाच 80 तो 80 का भी 0 हो जाएगा फिर 25 सते कितना हो जाएगा 175 हो जाएगा और 175 और 8 तो देखें 175 और 8 कितना हो जाएगा तो यहाँ पर देखें हो जाएगा 85 तेरा और यहाँ पर हो जाएगा 85 तेरा और यहाँ पर हो जाएगा 180 तो 180 का देखें 5 हो जाएगा तो यहाँ से 18 बच जाएगा अब 25 से कम 25 हो जाएगा और 25 में 18 जोडेंगे तो देखे कितना हो जाएगा 8, 5, 13, 13 का 3 और यहाँ पर 3, 1, 4 यहनि कि 43 हो जाएगा तो यहाँ पर 43 लिख लेंगे अब देखे तीन अंकों के बाद दसंबलो था तो हम क्या करेंगे कि तीन अंकों के बाद दसंबलो लगा देंगे तो यहाँ पर देखे इस जगे पर दसंबलो लग जाएगा तो यहाँ पर देखे मान हमारा कितना आ जाएगा देखे यहाँ पर थोड़ा सा मिश्टेक हो गई है यहाँ पर 8, 5, 13 होगा तो यहाँ पर 13 का 3 जो है लिखना चाहिए आ जाएगा तो इस प्रकार से जो है इस कुश्चन को आसानी से किया जा सकता है तो इस प्रकार से आज के सारे कुश्चन समाप्त होते हैं मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा दोस्तों यह हमारे वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ला बात्रों